पहली ptunia की शॉपिंग से मेरी शौक़ कम नहीं हुई, जिसके बाद मैंने फिर से नर्सरी विज़िट करके और काफ़ी सारे पिटूनियाज़ को अपने गार्डन में ऐड कर लिया। और इसी तरह मैंने कुछ दिन पहले ही नर्सरी विज़िट किया और वहाँ पर मुझे फिर से काफ़ी सारे ptunia के प्लांट नज़र आए और उनमें से कुछ जो प्लांट थे वो बहुत ज़्यादा हेल्दी थे और बहुत कलरफुल थे। तो जो मेरे पास इससे पहले जो मैंने लगा कर रखे थे ptunia, जो जो कलर ऑप्शंस नहीं थे तो मैंने फिर से आ, सारे नए नए कलर ऑप्शंस के ptunia सेलेक्ट कर लिए और अपने घर ले आई और इन सबको मैंने शिफ्ट भी कर दिया है पॉट में। तो जो भी मेरे पास पॉट अवेलेबल थे तो उसे मैंने शिफ्ट कर दिया और ख़ासकर ये पर्पल और वाइट कलर के जो पिटूनियाज़ थे मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आए। और इसी तरीके से मैंने डबल शेडेड वाले ptunia काफ़ी सारे लिए और हाइब्रिड ptunia भी थे, मगर उसे मैंने नहीं लिया क्योंकि मुझे उतने ख़ास अच्छे नहीं लगते हाइब्रिड ptunia. तो मुझे ये वाले पिटूनियाज़ बहुत अच्छे लगते हैं, सिंगल रहते हैं मगर बहुत अच्छे लगते हैं और डबल शेडेड ही ज़्यादातर मैंने लिया है। और इस बार मैंने अपने गार्डन में रेड कलर के ptunia को भी ऐड किया है और ये काफ़ी ज़्यादा ब्राइट कलर है और बहुत अच्छे भी लग रहे हैं, काफ़ी सारी कलियाँ भी इसमें बनी हुई हैं तो मुझे अच्छी लगी तो मैंने इसे भी ऐड कर लिया है। तो सारे healthy plants twenty five rupees के कॉस्ट में मैंने परचेज़ किए और काफ़ी अच्छे मुझे मिल गए प्लांट और मैंने सबको रिपॉट भी कर दिया और एक दो को मैंने अभी पॉलीथीन में ही रहने दिया है क्योंकि अभी आ, मेरे पास पॉट्स अवेलेबल नहीं है। तो जैसे ही मेरे कुछ पॉट्स अवेलेबल हो जाएंगे, खाली हो जाएंगे तो मैं उसमें जल्दी से रिपॉट कर दूँगी। और इन सबको मैं सोच रही हूँ कि इस बार मैं इन्हें टेरेस में ही डेकोरेट करके रखूँ और क्योंकि बालकनी में ऑलरेडी मैंने बहुत सारे प्लांट डेकोरेट कर दिए हैं तो काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। मेरे बालकनीज़ भी कलरफुल हो गए हैं शो प्लांट और फ्लावर के प्लांट से। और इस बार मैं सोच रही हूँ उन्हें कि जो टेरेस के हमारे रेलिंग्स होते हैं उनमें मैं इसे डेकोरेट करूँ और उसमें भी काफ़ी अच्छे लगेंगे। तो इसे लगभग हैंगिंग किया भी जा सकता है, ptunia काफ़ी अच्छे से हैंगिंग हो सकता है और दिखने में भी काफ़ी अच्छे लगते हैं। ज़्यादातर पिटूनियाज़ को हैंगिंग के लिए ही यूज़ किया जाता है और मैक्सिमम टाइम मैं जितने भी वीडियोस बनाई हूँ उन सब में मैं हैंगिंग करके ही दिखाई हूँ पिटूनियाज़ को। काफ़ी अच्छे लगते हैं ये देखने में। और मैंने अभी एक जगह पर इसलिए रखा है क्योंकि मैंने अभी डिसाइड नहीं किया है कि इन्हें मैं कहाँ पर रखने वाली हूँ, तो इसलिए अभी दो तीन दिन ही हुए इनको लाए हुए, तो थोड़ा सा इनका जो हेल्दी है वो थोड़ा सा डाउन हो चुके हैं क्योंकि वाटर वाटर वाटरिंग वगैरह ठीक से नहीं मिल पाए थे वहाँ नर्सरीज़ में तो मुरझाए हुए थे जब मैं लेकर आई थी तो। तो घर लाने के बाद मैं इनमें वाटरिंग की और अभी फर्टिलाइज़र का यूज़ नहीं की हूँ क्योंकि तुरंत फर्टिलाइज़र का यूज़ नहीं करना चाहिए चार पाँच दिन रहने देना चाहिए अपने गार्डन में भी। और इस तरीके से मुझे ये प्लांट काफ़ी अच्छे लगे। तो कैसा लगा आपको फ्रेंड्स मेरा ptunia का प्लांट? आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा।